क्या आपके crysenthemum के प्लांट में भी इतने सारा फूल खिल चुका है? तो चलिए फ्रेंड्स, आज इसके बारे में मैं अपडेट दूँगा कि इस तरह से इतने ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग पाने के बाद आपके गार्डन में से क्या काम करें अपने प्लांट के ऊपर ताकि उसमें फिर से एक बार फूलों का बाहर छा जाए। So hello guys, welcome back to our gardening channel Pramod Udyan. तो फ्रेंड्स चलिए मैं आज आप सबके साथ एक इम्पोर्टेंट गार्डनिंग टिप्स शेयर करने वाला हूँ जो विंटर प्लांट यानी crysenthemum के ऊपर करने चाहिए, ज़रूरी काम है। तो जैसे कि इस तरह से आप सभी देख पा रहे होंगे, मेरे ये वाला जो crysenthemum का प्लांट था जो पूना वेराइटी की था, इसमें देखिए इस तरह से फ्लावरिंग आया था। अभी भी इसमें कुछ फूल बचा है। इसमें इतना छोटा सा प्लांट है, देख सकते हैं आप, इतना छोटा सा प्लांट है। और इसमें फुल फ्लावरिंग जब हो गया था तो एकदम सत्तर या बहत्तर के आसपास इसमें फ्लावरिंग आया हुआ था। ये सभी स्पेंड हो चुके हैं, तो मैंने इन सभी को अच्छे से इनके देखिए एकदम टहनी जहाँ से शुरू हुआ था वहाँ से इसके बंद से कट कर दिया हूँ और इसको अभी थोड़ा सा खाद वाला पानी दे दिया हूँ ताकि इसमें जो भी नए नए ग्रोथ निकल रहे, नए नए बर्ड्स आ रहे, वो सभी फिर से एक बार बहुत ही अच्छी तरह से फ्लावरिंग करेंगे। इसमें आप अगर देखना चाहेंगे तो मैं आप सबको दिखाना चाहूँगा। देखिए यहाँ पर एक फिर से नया ग्रोथ निकल रहा है जिसमें जिसमें बहुत सी बर्ड भी बन रहे हैं। तो इसी प्रकार इस प्लांट में बहुत सारे नए ग्रोथ नीचे से निकलेंगे और इसमें खाद वगैरह देने के बाद इसमें फिर से बहुत ही अच्छी तरह से फ्लावरिंग होगा। अगर ये वाला काम आपके गार्डन में नहीं किए थे तो ये ज़रूर काम कर लीजिए। और इसीलिए एक छोटा सा शेयरिंग मैंने लेके आया हूँ। और बाकी ये जो स्पेंड फ्लावर है इन सभी को आप कंपोस्ट में डाल सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी तरह से फूल बहुत ही जल्दी कंपोस्ट में कन्वर्ट हो सकते हैं। और उसके बाद इसमें थोड़ा सा माट, इसका मिट्टी जब थोड़ा सा सूख जाए तो उसको थोड़ा सा लिक्विड फर्टिलाइज़र के साथ ड्राई फर्टिलाइज़र भी आप जैसे कि सरसों खली दे सकते हैं और ओनियन पील वाटर दे सकते हैं। इसी के साथ बायो एंजाइम अगर आपके पास हो तो उसका स्प्रे बहुत ही अच्छी तरह से कर सकते हैं प्लांट का थोड़ा सा कोई भी डिजीज से बचाने के लिए। इसमें से बहुत ही नीचे से नया ग्रोथ निकल रहा है। कैमरे में शायद आप सभी को अच्छे से दिखाई ना दे रहा हो, पर बाद में जब इसमें बहुत ही अच्छी तरह से फुल ग्रोथ में आ जाएँगे तो आप सबको मैं फिर से एक बार दिखाऊंगा शेयरिंग करके। देखिए यहाँ से बहुत ही अच्छी तरह से ग्रोथ दिख रहा है। तो इसी प्रकार बहुत ही नए ग्रोथ निकल के आएंगे नीचे से। और जब भी आप इसका कटिंग करेंगे सिर्फ यहाँ से कट ना करें, यहाँ पे जहाँ से फूल शुरू हुआ है यहाँ से कट करिए ताकि उसके साइड में दो दो बर्ड फिर से बन पाए और उसमें बहुत ही अच्छी तरह से फ्लावरिंग आ पाए। सो, इसी प्रकार कुछ crysenthemum का अपडेट है मेरे गार्डन में। तो आज का शेयरिंग कैसा लगा कमेंट पे ज़रूर बताना और नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। So thanks for watching Pramod Udyan. फिर मिलेंगे और एक नए एपिसोड में।